नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bharat News Affairs पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि राहुल गांधी के कहने पर यूपीए का नाम बदलकर आईएनडीआईए तो कर दिया गया और शुरू शुरू में विपक्ष ने भी पूरा माहौल बनाया कि हाँ इस बार तो बस बीजेपी का आखिरी साल है और तरह तरह के बहुत सारे माहौल बनाए गए। और उधर लालू जी ने भी स्वतंत्रता दिवस पर यह कह दिया कि अब मोदी जी इस बार आखिरी बार ही लाल किला पर झंडा फहरा रहे हैं, अगले बार तो हम लोग ही फहराएंगे। पर जब आप गौर से एनालिसिस करेंगे और देखेंगे तो आपको विपक्षी एकता में खोट नजर आएगी। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, चलिए मैं एक एक करके पॉइंट वाइज आपको समझाता हूँ। चलिए सबसे पहले बात महाराष्ट्र की करते हैं। महाराष्ट्र में जैसा एनसीपी के साथ हुआ और अजीत पवार ने शरद पवार की पार्टी तो, तोड़कर अधिकतर विधायक लेकर शिंदे सरकार में शामिल हो गए और अब शरद पवार को भी मनाने में लगे हैं कि आप भी एनडीए में आ जाइए। उन दोनों के बीच कितनी सीक्रेट मीटिंग्स भी हो चुकी है। शिवसेना पहले ही टूट चुकी है और अब उद्धव ठाकरे के लिए भी यह आगामी चुनाव आसान नहीं होने वाला है। तो दूसरा पॉइंट पर बात करते हैं। दूसरा पॉइंट आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच के भी का है। हाल ही में अलका लांबा और कुछ अन्य कांग्रेसी नेता ने यह बयान दिया है कि हाई कमान ऐसा चाहता है कि कांग्रेस दिल्ली की सभी सातों सीटों पर अपने आगामी चुनाव के लिए तैयारी करे। राहुल गांधी ने भी यह कहा है कि दिल्ली सेवा बिल पर हम आम आदमी पार्टी के साथ थे। इससे ऐसा नहीं लगना चाहिए कि कांग्रेस आम आदमी पार्टी को समर्थन दे रही है। तीसरा पॉइंट निकल के आता है बंगाल से। तो आप लोग जैसा कि जानते होंगे कि बंगाल में टीएमसी और बीजेपी बस दो ही पार्टी है जो बड़ी मेजर पार्टी है। तो टीएमसी में mamatabanerjee को पीएम बनाने की मांग उठने लगी है। बंगाल में टीएमसी जैसा भाजपा के साथ करती है, कुछ वैसा ही रुख हुआ कांग्रेस और लेफ्ट के साथ भी करती है। सीट बंटवारे का पेच अलग से फंसा हुआ है और बंगाल में कांग्रेस और लेफ्ट तो जीरो है, तो टीएमसी उन्हें सीट भी क्यों देगी। चौथा पॉइंट निकल कर आता है नीतीश बाबू को लेकर। तो जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि 16 अगस्त को पूर्व प्रधानमंत्री Atal bihari vajpayee जी का पुण्यतिथि था, तो नीतीश बाबू उनकी समाधि पर श्रद्धांजलि अर्पित करने चले गए। ये बात भी कांग्रेस और अन्य दलों को अच्छी नहीं लगी होगी। इसी बात पे चिराग पासवान ने भी यह कह दिया कि नीतीश बाबू को अब हार का डर सताने लगा है और अब वह एनडीए में वापसी चाहते हैं। और भी ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिससे कि आपको लगेगा कि ये विपक्षी दलों में कुछ एकता नहीं बैठ रहा है, कुछ मोल ही नहीं बैठ रहा है। तो आगे आने वाले समय में मैं ऐसा एनालिसिस आपके लिए लाता रहूँगा। तो अगर आपको आज का एनालिसिस अच्छा लगा होगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।